Hi everyone welcome back to another vlog अभी बज रहे हैं सुबह के तीन बज के पचपन मिनट और मैं वापस आई हूँ किसी के घर में पार्टी थी तो वहाँ से थोड़ा सा लेट हो गया तो अब हम वापस आ रहे हैं और मैंने इतनी रात में व्लॉग इसलिए शुरू किया है क्योंकि आज अक्टूबर का लास्ट संडे है और यहाँ पर जो हमारा टाइम जोन है फिनलैंड का वो चेंज होने वाला है। हमारा टाइम जोन एक घंटा बैक जाएगा क्योंकि यहाँ पे डे लाइट सेविंग का कॉन्सेप्ट होता है इसलिए। तो अभी हमारे घड़ी में जैसे ही थ्री फिफ्टी नाइन बजेंगे और उसके बाद वापस से एक घंटा पीछे जाएँगे तो वापस से हमारी वॉच में तीन बज जाएँगे। तो ये चेंज हमें कैसे दिखेगा? क्योंकि मोबाइल का टाइम ऑटो अपडेटेड होता है तो मोबाइल में ये चेंज दिखेगा। तो इसलिए ये मैं व्लॉग शूट कर रही हूँ और अभी हो रहा है थ्री फिफ्टी सिक्स तो थोड़ी देर में ये टाइम चेंज हो जाएगा तो हम इस मोमेंट को लाइव कैप्चर करेंगे और देखेंगे कि सडनली होता क्या है, हम कैसे एक घंटा पीछे चले जाएँगे। और फिर हमें एक घंटा एक्स्ट्रा मिलेगा सोने के लिए तो उसके बाद हम जाके सो जाएँगे। मतलब ये कॉन्सेप्ट मैंने सुना तो है, लेकिन मैं इसको लाइव कैप्चर करना चाहती हूँ तो it's three fifty eight now and कैसा लगेगा अगर वापस से थ्री फिफ्टी एट होते होते तीन बज जाएँ?
थ्री फिफ्टी नाइन हो चुका है और किसी भी सेकंड वापस से तीन बज जाएँगे। So let's do the count down three two and okay ये पहले ही बज गए हैं वन बोलने से और मैंने ये कोई भी एडिटिंग नहीं करी है। मतलब ये टाइम जोन एक्चुअल में पीछे गया है एंड यार मेरा फ़ोन टूटा हुआ है, लेकिन अगर आप देखोगे तो ये संडे थर्टी अक्टूबर तीन ए एम हो रहा है अभी वापस से।
Oh my god it's three again ये उल्टा दिख रहा है, लेकिन थ्री फिफ्टी नाइन जैसे ही हुआ, वापस से थ्री हो गया। तो मुझे पता था ऐसा होना है, लेकिन लाइव देखना इज़ काइंड ऑफ़ डिफरेंट हो जाता है कि यार एक ही जगह बैठे बैठे आपका टाइम जोन चेंज हो गया। बट हाँ ये डे लाइट सेविंग का कॉन्सेप्ट है जो फिनलैंड में फॉलो होता है तो जब ठंड आती है तो अक्टूबर का जो लास्ट संडे होता है उसके सुबह चार बजे हम एक घंटा पीछे चले जाते हैं मतलब जैसे ही चार बजते हैं फिर वापस तीन बज जाते हैं। और सेम चीज़ जब मार्च आता है तो मार्च में एग्जैक्ट दिन मुझे रिमेंबर नहीं, लेकिन जब मार्च आता है तो हम वापस से उस टाइम जोन को, हम मतलब यहाँ फिनलैंड में टाइम जोन वापस से आगे चला जाता है और एक घंटा आगे बढ़ जाता है। तो ये इस तरीके से होता है और ये डे लाइट सेविंग का कॉन्सेप्ट यहाँ पर है जो अप्लाई होता है। तो इसलिए हुआ। तो वापस से तीन बज गए हैं तो मेरे पास एक घंटा सोने के लिए बहुत एक्स्ट्रा है, लेकिन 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 अब इंडिया और फिनलैंड में साढ़े तीन घंटे का डिफरेंस आएगा। अभी तक जो डिफरेंस आ रहा था वो था ढाई घंटे का, लेकिन अब साढ़े तीन घंटे का डिफरेंस हो जाएगा।
एंड अभी ढाई घंटे के ही डिफरेंस में मेरा और मेरी मम्मी का बात करना इतना डिफ़िकल्ट हो जाता है क्योंकि टाइम नहीं मैच होता है। I don't know हम कैसे करने वाले हैं बट बाकी सारी बातें बाद में। अभी मैं जाके सोती हूँ, मुझे बहुत तेज़ नींद आ रही है अब, लेकिन मुझे ये चीज़ लाइव देखनी थी कि ये कैसे होती है। एंड हमने देख लिया। तो it's quite good अब मैं सोती हूँ और मैं आपसे सुबह मिलती हूँ फिर।